हेलो चैंपियंस, आपने थंबनेल में बिल्कुल सही देखा, it's this particular video is a challenge for the students who are going to appear for their CBSE board exam in 2024. जी हाँ, if you accept this challenge, you people will definitely hugely benefit from it. और हाँ, एक चीज आप लोगों से शेयर करना चाह रहा हूं, CBSE बोर्ड आप लोगों पे कुछ ज़्यादा ही मेहरबान है। अब आप कहोगे सर प्री बोर्ड के एग्जाम चल रहे हैं, हम लोग दिन दिन रात पढ़ते पढ़ते परेशान हैं, आप हमारी सिचुएशन का मजाक बना रहे हो। मजाक नहीं बना रहा हूँ, ट्रस्ट मी। वैसे अगर आप लोग देखो ना तो हमारी कंट्री में ट्वेल्व major ports हैं, लेकिन आपको पढ़ना कितना है, केवल टेन, राइट। और अगर आप इंटरनेशनल airports की बात करें हमारी कंट्री में तो टोटल थर्टी फोर इंटरनेशनल airports हैं, लेकिन हमें पढ़ना कितना है, ओनली सिक्स। तो है ना CBSE बोर्ड आप लोगों पे मेहरबान है ना। अच्छा हाँ, एक चीज और बोलना चाह रहा था कि आप अगर इस वीडियो को ध्यान से सुनेंगे और देखेंगे तो ट्रस्ट मी, जो मेजर सी पोर्ट्स हैं और airports हैं, मैं अभी के अभी आपके दिमाग में रख दूंगा। ऐसी ट्रिक्स शेयर करूंगा कि जैसे ही ब्लैंक पॉलिटिकल मैप आपके सामने आएगा उन प्लेसेस को आप चुटकियों में आइडेंटिफाई कर लोगे, है ना। तो आइए इसी के साथ शुरू करते हैं। तो देखिए हमारा ये जो चैप्टर है वो है lifelines of national economy. आप लोगों को पता है लेकिन मैं फिर भी शेयर कर दूं, इस चैप्टर से केवल map work आएगा और कुछ नहीं आएगा, राइट। चलिए फिर हम लोग शुरू करते हैं इसको। And now this is the list of major ports which we are going to study, only ten. अच्छा, इसमें भी देखिए, इसको भी और इसको हम और आसानी तरीके, इसको और भी आसान बनाया जा सकता है कि जो पांच major ports हैं वो वेस्टर्न कोस्ट पे हैं और जो पांच हैं वो ईस्टर्न कोस्ट पे हैं, और आसान हो गया। तो आइए इसको अच्छे से समझते हैं। देखिए जहां तक मेजर सी पोर्ट्स की बात है, देखिए जैसे अपना का, कांडला हो गया, मुंबई हो गया, मार्मागांव हो गया, न्यू मैंगलोर हो गया और कोची हो गया। ये जो पांच हैं, वन टू थ्री फोर फाइव, ये जो पांच हैं ये हमारे इंडिया के वेस्टर्न कोस्ट पे हैं, यानी अरेबियन सी की तरफ हैं। और ये जो बाकी के पांच हैं, तूतीकोरन, चेन्नई, विशाखापट्टनम, पैरादीप, पारादीप एंड हल्दिया, ये हमारे ईस्ट इंडिया के ईस्टर्न कोस्ट पे हैं, यानी बे ऑफ बंगाल में है। चलिए आइए फिर इसी बात से शुरू करते हैं इसकी प्लॉटिंग। इफ पॉसिबल आप मैप लेके जरूर बैठिए सो दैट हम लोग इसे अच्छे से एक बार प्रैक्टिस भी कर लें, है ना। ब्लैंक मैप एंड पेन। आइए देखते हैं। तो ये है हमारे मेजर सी पोर्ट्स और ये हमारे स्टेट्स। ध्यान दीजिए, देखिए ये रहा इंडिया का western coast which is अरेबियन सी के साइड पे। ये रहा हमारा ईस्टर्न कोस्ट जो कि बे ऑफ बंगाल हो गया, राइट, ठीक है। तो बेसिकली जो पांच हमारे टोटल टेन major ports हमें पढ़ने हैं, पांच जो है हमारे इस साइड में है और पांच जो है हमारे इस साइड में है। अब चूंकि वो major ports हैं तो वाटर बॉडी का होना जरूरी है। तो वाटर बॉडी कहां से है, ये देखिए गुजरात से शुरू होकर के ये हमारा वेस्ट बंगाल तक सारे आएंगे। चलिए उनकी प्लॉटिंग हम सीखते हैं। तो पहला है हमारा कांडला। कांडला पोर्ट कहां पे है, गुजरात में है। और आप लोगों को मैं बताना चाहता हूं कि कांडला पोर्ट को दीनदयाल पोर्ट के नाम से भी जाना जाता है, राइट। और Kandla port was the first port after independence to be developed. India का डिवीजन हो गया तो जो कराची पोर्ट था पाकिस्तान के पास चला गया, राइट। तो इसको डेवलप किया गया ताकि you know आप ये जो अपने जम्मू कश्मीर है, हिमाचल प्रदेश है, हरियाणा है, इन स्टेट्स में बहुत ज़्यादा आपको पता है कि स्पेशली पंजाब और हरियाणा में बहुत ज़्यादा ग्रेन्स होता है, तो ग्रेन्स इस पोर्ट से एक्सपोर्ट किया जाता है, है ना। तो आइए इसको इसकी प्लॉटिंग सीखते हैं। खूब ध्यान से देखिए, खूब ध्यान से देखिए। हमारा गुजरात है, गुजरात का ये देखिए ये वाला हिस्सा, खूब ध्यान से देखिए, गुजरात का ये वाला हिस्सा है ना, तो इस वाले हिस्से पे अगर आप ध्यान से देख लीजिए, इस वाले हिस्से के पास ही ये रहा अपना कांडला, राइट, ये रहा कांडला, कांडला, राइट, ये हमारा कांडला, राइट। अब दूसरा हम लोग देखते हैं, दूसरा कौन सा है, दूसरा है हमारा, आप लोग परेशान मत होना, इसके इस स्लाइड के बाद आपको पीडीएफ मिल जाएगी, पीडीएफ में ऑलरेडी सारे प्लेसेस मार्क्ड हैं तो आप उसमें आसानी से कर सकते हैं। अभी केवल समझने पे फोकस कीजिए, ठीक है। कांडला की स्टेट में है गुजरात। दूसरा हमारा है मुंबई। मुंबई कहां पे है, महाराष्ट्र में है। आप लोग ध्यान से देखिए, ये ये जो है महाराष्ट्र और गुजरात का बॉर्डर है, राइट। उसके नीचे आप यहां देखेंगे ना तो यहां पे अपने आप आपको पता चल जाएगा, एक ये देखो ये ऐसा एरिया बना हुआ है, है ना, तो यही है मुंबई। तो आप यहीं पे इसे छोटा सा सर्कल बना दीजिए, तो ये हो गया आपका मुंबई के लिए मैं केवल एम लिख रहा हूं, ये हो गया एम बी एम पी यानी मुंबई पोर्ट, आप समझ लीजिए। एक चीज शेयर करना चाह रहा था, मुंबई पोर्ट जो है हमारी कंट्री का द बिगेस्ट पोर्ट है, राइट। और यहाँ पे नेचुरल हार्बर भी है, है ना। तो अगर अगर कभी कभी क्वेश्चन ऐसे सीधे नहीं पूछेगा कि मुंबई पोर्ट को आप प्लॉट करो, क्या पूछ सकता है, it is the biggest port in our country, तो आप समझ जाना मुंबई महाराष्ट्र में, राइट। चलिए नेक्स्ट है हमारा तीसरा मारमा गांव। और मारमा गांव कहां पे है, मारमा गांव पोर्ट कहां है, गोवा। अब ध्यान से अगर आप दो देखो तो गुजरात में कौन सा हो गया, कांडला हो गया, महाराष्ट्र में कौन सा हो गया अपना, महाराष्ट्र में मुंबई हो गया, उसके बाद गोवा। देखिए गोवा ध्यान से, ये देखिए यहां पे ये गोवा आप लोगों को दिख रहा होगा, गोवा का जो निचला वाला हिस्सा है वहीं पे है आपका मारमा गांव।
वहीं पे है आपका ये मार्मागांव पोर्ट, राइट। तो मार्मागांव पोर्ट के लिए मैं एम लिख रहा हूं। और हमारी कंट्री का जो मार्मागांव पोर्ट है, हमारी कंट्री का premium, premier iron ore exporting port है। आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि ये जो मार्मागांव पोर्ट है वो किस आयरन ओर बेल्ट से आयरन एक्सपोर्ट करता है। हम लोगों ने पढ़ा था ना, there are 4 major iron ore belts in our country. Comment करके जरूर बताइए। चलिए अगला हम लोग देखते हैं। अब गोवा होगा, गोवा के बाद कर्नाटका आ गया। कर्नाटका में आप लोग जानते हैं न्यू मैंगलोर पोर्ट है, और न्यू मैंगलोर पोर्ट को लोकेट करना बहुत ही आसान है। आइए देखते हैं। आप देखिए, ये देखिए हमारा केरला है, राइट। केरला का बॉर्डर यहां से शुरू हो रहा है, है ना। तो केरला का बॉर्डर जहां से शुरू हो रहा है ठीक उसी के ऊपर, ठीक उसी के ऊपर यह रहा हमारा न्यू मैंगलोर। न्यू मैंगलोर के लिए मैं एन एम लिखूंगा। ये हो गया हमारा न्यू मैंगलोर। आई होप, आ, जिस तरीके से मैं आप लोगों को, आ, ये लोकेट करना सिखा रहा हूं, आपको समझ में आ रहा है और आपको मज़ा भी आ रहा होगा। अगर आपको समझ में आ रहा है, आपको मज़ा आ रहा है, please subscribe let's score 100 and like भी जरूर कर देना वीडियो को। चलिए अगला हम देखते हैं। और हाँ, जो न्यू मैंगलोर है उस पर भी एक क्वेश्चन बन सकता है कि जो न्यू मैंगलोर पोर्ट है अपना, जो अपना ये न्यू मैंगलोर है जो कर्नाटका में है, किस आयरन ओर माइंस से आयरन ओर निकाल करके एक्सपोर्ट किया जाता है। और आपको थोड़ा सा हिंट दे रहा हूं, इस ये जो आयरन ओर माइन है इससे स्लरी के फॉर्म में एक्सपोर्ट किया जाता है। तो मैंने थोड़ा सा हिंट भी दे दिया। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि कौन सा आयरन ओर माइन है। चलिए नेक्स्ट आता है हमारा कोची। न्यू मैंगलोर हो गया, कोची। अब देखिए ना, गुजरात हो गया, कांडला हो गया, महाराष्ट्र हो गया, मुंबई हो गया, गोवा में अपना मार्मागांव हो गया, कर्नाटका में अपना हो गया न्यू मैंगलोर, उसके बाद आ गया अपना केरला। और केरला इसको लोकेट करना बहुत ही आसान है, ध्यान से देखिए, बहुत ही आसान है। आप यहाँ आ जाइए, ये देखिए केरला में, ये देखिए यहाँ पे छोटा सा केरला के बॉर्डर पे, केरला और तमिलनाडु के बॉर्डर पे देखिए छोटा सा सी बन रहा है। आप ध्यान से ऑब्जर्व करोगे तो आपको दिख जाएगा। जहां पे छोटा सा सी बन रहा है ना, उसी से आप देखिए एक यहां से यह एक सीधी लाइन खींच दो। सीधी लाइन खींचने के लाइन के 1 या 2 मिलीमीटर के नीचे बेसिकली आप इसको ऐसे समझो। देखो ये, ये सी दिख रहा है, ध्यान से देखिए आप, सी नहीं मेरे ख्याल से ये, ये एल जैसा दिख रहा है, राइट। बेसिकली चलो इसे कंफ्यूजन को दूर करते हैं। ये वाला जो हिस्सा, यानी ये वाला जो हिस्सा है, ये वाला हिस्सा आप देख लेंगे, है ना, ये पर्टिकुलर हिस्सा कुछ लोगों कुछ मैप में सी दिख सकता है, कुछ में एल, बट इसको हम कंफ्यूजन को दूर करते हैं कि तमिलनाडु का, तमिलनाडु का वो पार्ट, तमिलनाडु का वो पार्ट जो केर-, केरला की तरफ घुसा हुआ है, ऐसे समझ लो आप, है ना, तो उसी के, ठीक है ना, इसे लाइन खींच दीजिए और इसके ठीक नीचे आप ये रख दीजिए। ये हो गया बेसिकली, मैं मिटा के बताता हूँ। देखिए ये, ये हो गया हमारा।
कोची पोर्ट। अच्छा, कोची पोर्ट जो है हमारी कंट्री का, कोची पोर्ट हमारी कंट्री का extreme south western post port है, extreme south south western port है, राइट। यहाँ पे लेगून भी है, है ना। चलिए अब हमने देख लिया कि, अ, वेस्टर्न कोस्ट पे हमारे पांचों हो गए, कांडला हो गया, मुंबई हो गया, तीसरा मार्मागांव हो गया, चौथा न्यू मंगलोर हो गया, पांचवा हमारा कोची हो गया, राइट। अब हम लोग चलेंगे वेस्टर्न कोस्ट पे हो गया। Now will move to the eastern coast. अब देखिए ईस्टर्न कोस्ट पे पहला कौन सा है, ईस्ट। देखिए एक चीज और याद रखिए, चेन्नई में एक्चुअली हमारा सिलेबस दो पोर्ट तो मुंबई में भी है, लेकिन हमें, हमें पढ़ना नहीं था, केवल मुंबई पढ़ना था, जवाहरलाल नेहरू पोर्ट हमें पढ़ना नहीं था, इसलिए, अ, मैंने उसका डिस्कशन नहीं किया। अब देखिए चेन्नई में जो दोनों पोर्ट हैं, उन तमिलनाडु में बेसिकली तमिलनाडु में जो दोनों पोर्ट हैं, एक चेन्नई में है, एक तूतीकोरिन में है, हमें दोनों पढ़ना है, हमारे सिलेबस में है। आइए देखते हैं सबसे पहले तूतीकोरिन। और तूतीकोरिन जो, अ, पोर्ट है ये इंडिया की मदद तो करता है, हमारे जो नेबरिंग कंट्रीज है श्रीलंका और मालदीव, उनकी भी हेल्प करता है as far as you know cargo shipping is concern to, चाहे वो साउथ ईस्ट एशिया में हो, चाहे यूरोपियन कंट्रीज में हो, चाहे अफ्रीका में हो, तो हमारे नेबरिंग कंट्रीज की भी इससे मदद हो जाती है। और इसके बारे में एक क्वेश्चन और आ सकता है कि name the port which is the southern eastern, यानी साउथ ईस्ट का एक्सट्रीम साउथ ईस्ट में कौन सा पोर्ट है। तो देखिए अगर साउथ वेस्ट, ध्यान दीजिए आप लोग, अगर साउथ वेस्ट की बात करेगा तो कोच्चि होगा, साउथ वेस्ट, साउथ वेस्ट की बात करेगा तो कोच्चि होगा, लेकिन अगर साउथ ईस्ट की बात करेगा तो ये क्या होगा हमारा तूतीकोरिन। और बता दूं तूतीकोरिन को लोकेट करना बहुत ही आसान है, दिखाता हूं आपको। अगर आप ये वाला हिस्सा देखें, ये वाला हिस्सा देखें, तमिलनाडु का ये वाला हिस्सा है ना, तमिलनाडु का ये वाला हिस्सा देखें, तो जहां से ये देखिए, ये अगर हम ऊपर की तरफ जाएं, जहां से ये है ना, ये, ये देखिए ये सी बन रहा है, जहां से ये सी बनना शुरू हो रहा है, ठीक है, यहीं पे ये रहा तूतीकोरिन, ठीक है, ये हुआ हमारा तूतीकोरिन, और ये एक्सट्रीम साउथ ईस्टर्न पोर्ट है हमारी कंट्री का। अगर इस तरह का क्वेश्चन आता है कि which is the extreme south east और वेस्ट नहीं आएगा, अगर एक्सट्रीम साउथ आता है और वेस्ट आता है तो कौन सा हो गया, एक्सट्रीम साउथ और वेस्ट आया तो कोच्चि हो जाएगा, एक्सट्रीम साउथ और ईस्ट आया तो तूतीकोरिन हो जाएगा। लेकिन अगर पूछता है which is the extreme southern port of our country, तो, तो तूतीकोरिन ही होगा, क्योंकि देखिए कोची तो यहाँ पे है, कोची यहाँ पे है, हाँ कोची यहाँ पे है, और तूतीकोरिन यहाँ पे, तो जाहिर सी बात है ये सदर्न, एक्सट्रीम सदर्न पोर्ट होगा हमारे कंट्री का। आइए अब चेन्नई देखते हैं।
चेन्नई के बारे में आप लोगों को बताना चाह रहा हूं, बिफोर बिफोर we locate, Chennai जो है वो हम चेन्नई जो है हमारी कंट्री का आर्टिफिशियल आर्टिफिशियल पोर्ट है, ओल्डेस्ट आर्टिफिशियल पोर्ट हमारी कंट्री का है चेन्नई। आइए चेन्नई को हम लोग लोकेट करते हैं। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं, आप लोग हिस्ट्री में भी लोकेट कर चुके हैं, ये रहा अपना चेन्नई, और ये चेन्नई ये हो गया, चेन्नई के लिए मैं सी लिख रहा हूँ, ये सी एच लिख दिया मैंने, ये हो गया हमारा चेन्नई पोर्ट। चेन्नई के बाद आता है हमारा विशाखापट्टनम। विशाखापट्टनम के बारे में आप लोगों को बताना चाहूँ, विशाख विशाखापट्टनम क्या है, हमारी कंट्री का डीपेस्ट लैंडलॉक्ड पोर्ट है। इस तरह से भी क्वेश्चन आ सकता है। विशाखापट्टनम पोर्ट आ गया सीधे सीधे आप लोग कर ही लोगे, लेकिन ऐसे भी क्वेश्चन आ सकता है which is the deepest land deepest landlocked port of India, right. तो याद रखना ये विशाखापट्टनम होगा। विशाखापट्टनम जो आंध्र प्रदेश में है, और इसको लोकेट करना बहुत ही आसान है, उसके लिए आपको ध्यान से ऑब्जर्व करना पड़ेगा। देखिए हमारा आंध्र प्रदेश है, राइट। तो आंध्र प्रदेश में अगर आप ऑब्जर्व करो, यहाँ पे यहाँ पे आप ऑब्जर्व करो तो देखिए यहाँ पे अगर हम यहाँ से चलें तो देखिए यहाँ पे ये बल्ज हो रहा है आंध्र प्रदेश का बॉर्डर, फिर उसके बाद फिर अंदर की तरफ आ रहा है। तो जहां पे ये अंदर की तरफ आ रहा है आंध्र प्रदेश का बॉर्डर बे ऑफ बंगाल से लगा हुआ, देखिए एक तो बल्ज हो रहा है, बल्ज होने के बाद फिर अंदर की तरफ, जहां पे अंदर की तरफ आ रहा है, जहां पे अंदर की तरफ आ रहा है, बस आप यहीं लगा दो, ये हो गया आपका विशाखापट्टनम। विशाखापट्टनम के लिए मैं वी लिख रहा हूं, ये रहा आपका Visakhapatnam port, deepest landlocked port of port of our country. Next आता है पैराद्वीप। आइए पैराद्वीप कहां पे है, उड़ीसा में है। देखिए हमारा उड़ीसा, राइट। पैराद्वीप उड़ीसा में कहां है, आप ये देख पा रहे होंगे, देखिए ये हिस्सा देखिए, ये यहाँ पे फिर ये नीचे आता है, बेसिकली उल्टा एल टाइप का बन रहा है, तो यहीं पे है हमारा पैराद्वीप। और ये ये जो अपना हम लोगों ने विशाखापट्टनम पढ़ा, विशाखापट्टनम भी आ, आयरन एक्सपोर्ट करता, इस मतलब विशाखापट्टनम पोर्ट से भी आयरन और एक्सपोर्ट किया जाता है, है ना। और पैरा पैराद्वीप जो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, देखिए पैराद्वीप यहीं पे पड़ेगा। ये देखिए बेसिकली ये जो लाइन आ रही है, है ना, बेसिकली ये एरिया आप ध्यान दीजिए, ये एरिया आप ध्यान देंगे, इस एरिया में ये रहा, ये रहा आपका पैराद्वीप। पैराद्वीप पोर्ट के लिए मैं केवल पी लिख रहा हूं, पैराद्वीप पोर्ट, राइट। चलिए ध्यान से देखिए, समझ में आ जाएगा अपने आप। उसके बाद आगे अपना हल्दिया, यहाँ पे जैसे कि वेस्ट बंगाल में दो पोर्ट हैं, एक तो हल्दिया है, दूसरा कोलकाता है, आप लोग जानते ही हैं। चलिए दोनों देख लेते हैं, हालांकि वो कोलकाता आएगा नहीं, लेकिन हल्दिया देख लेते हैं। एक्चुअली कोलकाता पोर्ट पे बहुत ज़्यादा प्रेशर होता था <clears throat> आ, कार्गो का और अदर थिंग्स का, तो उस प्रेशर को ईज करने के लिए, जैसे मुंबई में मुंबई पोर्ट के प्रेशर को ईज करने के लिए कांडला भी बना था, और उस प्रेशर को और कम करने के लिए, वर्कलोड को कम करने के लिए जवाहरलाल नेहरू पोर्ट बना था। तो उसी तरह ये देखिए, आपको ये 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 एरिया दिख रहा होगा, ये वाला, ये एरिया ध्यान से देखिए, पहले आप ध्यान से देख लीजिए फिर मैं बताता हूँ। चलिए अब देखते हैं। देखिए जो हल्दिया पोर्ट है, हल्दिया पोर्ट ये देखिए ठीक इसी के ऊपर जाइए, हल्दिया पोर्ट यहाँ पे पड़ेगा। ये, ये जो पर्टिकुलर एरिया है हल्दिया पोर्ट, इसके थोड़ा सा लेफ्ट में ये रहा आपका हल्दिया पोर्ट। अगर आप कोलकाता पोर्ट की बात करेंगे तो कोलकाता पोर्ट आपका इधर पड़ेगा, राइट, ये रहा। आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा है। चलिए अब हम लोग <clears throat> चलिए हम लोग अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा, now we will talk about, ये देखिए आप लोगों को ऑलरेडी मार्क्ड हुआ, इसमें एक थोड़ा सा चेंज होगा। जो हल्दिया वाला पोर्ट है इसमें थोड़ा सा नीचे है, नीचे नहीं होगा, ये यहाँ पे होगा हल्दिया वाला पोर्ट, हल्दिया वाला पोर्ट यहाँ पे होगा, राइट, यहाँ पे होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। Next slide is about ports, जो इंटरनेशनल airports हैं उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। इंटरनेशनल airports टोटल 34 है, बट हम लोग एनसीईआरटी चूँकि हमारे पे मेहरबान है तो हमें केवल सिक्स पढ़ना है, राइट। तो चलिए हम लोग सिक्स मेजर airports को पढ़ते हैं। और ये सिक्स मेजर एयरपोर्ट को लोकेट करना बहुत ही आसान है। क्यों बहुत आसान है? दो नॉर्थ इंडिया में है, <clears throat> राइट, दो नॉर्थ इंडिया में है, दो साउथ इंडिया में है, एक जो हमारे सिलेबस में है, दो नॉर्थ से पढ़ना है, दो साउथ से पढ़ना है, एक एक ईस्ट से है, एक वेस्ट से। आइए देखते हैं, राइट। चलिए आगे पहले उस उस पर चलते हैं और देखते हैं। देखिए ये रहा हमारा, देखिए अब अमृतसर और दिल्ली नॉर्थ इंडिया में हो गए, मुंबई वेस्ट इंडिया में हो गया, चेन्नई और हैदराबाद साउथ इंडिया में हो गए, और ईस्ट देखिए ईस्ट और वेस्ट में, ये ईस्ट में हो गया, ये वेस्ट में हो गया, ईस्ट और वेस्ट में एक एक हो गए, नॉर्थ में दो हो गया, साउथ में हो गया दो। इस तरीके से आप डिवीजन कर लेंगे तो आपको बहुत आसान लगेगा। चलिए आप इनको लोकेट करते हैं और बहुत ध्यान से सुनिएगा। अब जैसे जो अमृतसर इंटरनेशनल एयरपोर्ट है तो इस पे तीन तरह से क्वेश्चन आ सकता है। अगर डायरेक्ट आएगा तो अमृतसर एयरपोर्ट लोकेट करने के लिए आएगा, वो आप लोग कर ही लोगे। दूसरा कैसे आ सकता है, राजा सांसी एयरपोर्ट। एक्चुअली राजा सांसी क्या है, एक जगह का नाम है। अमृतसर तो बड़ी सिटी हो गई, सिटी में राजा सांसी नामक एक जगह है, there is a place called Raja Sansi in Amritsar, तो राजा सांसी के नाम से भी आ सकता है। तीसरा कैसे क्वेश्चन आ सकता है, श्री गुरु रामदास जी, फोर्थ सिख गुरु थे ये श्री गुरु रामदास जी, तो इनके नाम से भी आ सकता है Shri Guru Ramdas ji. Name the airport या locate the airport which is named after Shri Guru Ramdas ji, तो इस तरीके से भी आ सकता है, है ना। तो तीनों चीजें, अमृतसर एयरपोर्ट के नाम से भी क्वेश्चन आ सकता है, राजा सांसी की, फिर से बता रहा हूं, राजा सांसी एक प्लेस है, है ना।
और ये इन एयरपोर्ट का नाम ये है श्री गुरु रामदास जी। तो तीनों तरीके से क्वेश्चन किसी पे भी आ सकता है, है ना। तो आप देखिए इसे लोकेट करते हैं। देखिए आप लोग ऑलरेडी जलियांवाला बाग में अमृतसर लोकेट कर चुके हैं, तो बहुत ही आसान है। ये देखिए ये रहा आपका अमृतसर एयरपोर्ट। तो अमृतसर, अमृतसर एयरपोर्ट के लिए मैं ए ए लिखूंगा, ए से अमृतसर हो गया, ए से एयरपोर्ट, अमृतसर एयरपोर्ट हो गया। दूसरा है हमारा दिल्ली, जिसे दिल्ली एयरपोर्ट, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, जिसे हम लोग बोलते हैं IGI, Indira Gandhi international airport, right. देखते हैं, ये देखो दिल्ली तो ये बहुत ही आसान है, ये रहा आपका आईजीआई, इसको मैं लिखता हूं IGI, Indira Gandhi international airport. ये हो गए दो अपने नॉर्थ इंडिया के, राइट। चलिए अब हम लोग वेस्ट में चलते हैं। वेस्ट में क्या है, Mumbai airport. Mumbai international airport को हम छत्रपति शिवाजी महाराज एयरपोर्ट भी बोलते हैं। आइए लोकेट करते हैं। इसको लोकेट करना बहुत आसान, आप लोग जानते हैं, आप लोग एक्सपर्ट हो मुंबई को लोकेट करने में। ये रहा मुंबई, ठीक है। तो मुंबई को हम छत्रपति शिवाजी एयरपोर्ट भी बोलते हैं। तो छत्रपति शिवाजी महाराज के लिए मैं सी डबल एच छत्रपति शिवाजी महाराज, ठीक है, यह अपना मुंबई एयरपोर्ट हो गया। अगला हम लोग करेंगे मुंबई के बाद ऐसा करते हैं, वेस्ट का हो गया, देखो नॉर्थ का हमने कर लिया, वेस्ट का हो गया, चलो ईस्ट का करते हैं पहले। ईस्ट में आता है अपना कोलकाता। कोलकाता वाले पोर्ट को क्या हम लोग बोलते हैं, नेताजी सुभाष चंद्र बोस एयरपोर्ट। देख लेते हैं एक बार, ये रहा हमारा कोलकाता, ध्यान दीजिए आप लोग, कोलकाता, कोलकाता वाले पोर्ट को क्या बोलते हैं, नेताजी सुभाष चंद्र बोस, जो कि वेस्ट बंगाल में है। ये देखिए कोलकाता आप लोग जानते हैं यहाँ पे है, तो ये रहा हमारा कोलकाता, ये हमारा हो गया कोलकाता एयरपोर्ट, ये हो गया नेताजी सुभाष चंद्र बोस एयरपोर्ट, राइट। चलिए अब हम साउथ में चलते हैं। साउथ में हमारा क्या है, सबसे पहले देखो चेन्नई वाला तो आप लोग एक्सपर्ट हैं, चेन्नई आप लोगों ने कई बार पढ़ा है, लोकेट भी किया है, तो ये रहा आपका चेन्नई। चेन्नई वाले पोर्ट का नाम आप लोग जरूर याद रखिए, मीनम, मीनम बक्कम। तो चेन्नई एयरपोर्ट भी सीधे सीधे पूछ सकता है मार्क करने के लिए, भी पूछ सकता है कि मीनम बक्कम पोर्ट। तो चेन्नई में जो पोर्ट एयरपोर्ट है उसको बोलते हैं मीनम बक्कम, इसे आप लोग याद रखिए, ये तमिलनाडु में है, तो इसे हम लोगों ने कर लिया, तो हो गया मीनम बक्कम, मीनम बक्कम एयरपोर्ट हो गया चेन्नई वाला। नेक्स्ट हम लोग आप लोग आप लोग केवल लोकेशन को कैसे लोकेट किया जाता है उसको समझने की कोशिश करिए। पीडीएफ आपको इसी स्लाइड में मिल जाएगी, आप जो सॉल्व पीडीएफ है, ताकि उससे देख के आप, आप अपना आंसर मैच कर सकते हैं, तो उसके लिए परेशान मत हो, केवल समझने पे ध्यान दीजिए। अब आ गया अपना छठा, हैदराबाद राजीव गांधी। देखो इसे लोकेट करना बहुत ही आसान है, ठीक है। अब देखिए ये अपना हैदराबाद में है, तेलंगाना, तेलंगाना की कैपिटल है हैदराबाद, पहले आंध्र प्रदेश की थी। अब देखिए इसे समझते हैं, बहुत ही आसान है।
ये देखिए तेलंगाना ते, तेलंगाना के बॉर्डर पे ये वाला एरिया, ये वाला एरिया यानी तेलंगाना का वो हिस्सा जो कर्नाटका, हाँ तेलंगाना का वो हिस्सा, तेलंगाना का वो हिस्सा जो कर्नाटका में घुसा हुआ है, ठीक है, आप लोगों को दिख रहा होगा। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, बड़ा सिंपल सा है। अब यहाँ से ये देखिए, ये वाला हिस्सा देख रहे हो आप, अब इसी के केवल फोर फोर मिलीमीटर या फाइव मिलीमीटर, फाइव नहीं फोर मिलीमीटर आप राइट चले जाओ तो ये हो गया आपका हैदराबाद का, हैदराबाद का राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट। तो ये हो गए हमारे छह एयरपोर्ट। आई होप आप लोगों को समझ में आया, मजा आया। And now it's time for the challenge, so let us see क्या चैलेंज है। और ये रहा आपका चैलेंज, ये तो आपका आंसर रहा पीडीएफ, ये आप लोग देख सकते हैं, अपना सॉल्व करने के बाद मैच कर सकते हैं, है ना। ये देखिए, जैसे मैंने आपको बोला था ना कि ठीक इसके बाद ही है, इसमें थोड़ा सा ये मुंबई, मुंबई आप लोग जानते हैं, अमृतसर आप लोग देख लिया, दिल्ली देख लिया, मुंबई देख लिया। ये वाला इसमें थोड़ी सी मिस्टेक हुई इस वाले के लोकेशन में, तो इसको हम पीछे चलते हैं और इस मिस्टेक को करेक्ट करते हैं। कोलकाता वगैरह ठीक ही है, इसको हम थोड़ा करेक्ट करते हैं। जो हमारा हैदराबाद पोर्ट है, हैदराबाद, ये हैदराबाद वाला यहाँ पे आएगा, ये इस एरिया को ध्यान दीजिए आप लोग, हैदराबाद वाला यहाँ पे, इस एरिया को ध्यान दीजिए। तो हमारा हैदराबाद बेसिकली ये यहाँ पे आएगा, आप यहाँ पे निशान लगा सकते हैं। हो गया हमारा हैदराबाद एयरपोर्ट। चलिए now we will move to the next slide, and next slide के बाद आता है अपना ये रहा, this is the challenge, challenge for challenge for you guys who are going to appear for CBSE board exam March seventh 2024। आप इसे पढ़िए, इसे समझिए, पर सबसे पहले इसको, इन स्टेटमेंट्स को पढ़िए, पढ़ने के बाद आप आइडेंटिफाई करिए कि कौन सा पोर्ट है और उसको प्लॉट करिए। हाँ, कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके इन पोर्ट्स का नाम बता सकते हैं। बहुत बहुत ही ब्यूटीफुली डिजाइंड है, चूंकि ये चैप्टर आ नहीं रहा है और इस साल के मैप में इसी तरह के क्वेश्चंस आएंगे, है ना। और इसी के साथ ही साथ जो अगला सरप्राइज है आप लोगों के लिए वो रहा ये। बेसिकली हम इसमें ये देखिए, ये पिछले साल के क्वेश्चन पेपर इसमें मैंने लगाया हुआ है। ये देखिए पिछले साल का ही है ये, जो मैप का जो डिवीजन हुआ पहले पिछले साल से, हिस्ट्री में दो और geography में तीन, तो ये तो हिस्ट्री का है। geography में है आपका, हमारा geography में क्या है देखिए, पैरादीप सी पोर्ट है, उसको आप लोग कर सकते हैं, प्लॉट कर सकते हैं। एंड अगला है हमारा, अगला है हमारा हल्दिया सी पोर्ट, तो इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। आ, दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ बहुत ही जल्दी। Till then keep learning, keep scoring full marks. Thank you so much.